YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तेईस मई को कर्नाटक के नए सीएम के तौर पर शपथ लेने जा रहे जेडीएस के नेता एचडी कुमार स्वामी सोमवार को दिल्ली में यूपीए की अध्यक्ष सोनिया गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात करेंगे। उन्होंने खुद इस बात की पुष्टि की है। इसी के साथ उन्होंने दावा किया है कि शपथ लेने के 24 घंटे के अंदर ही वो बहुमत साबित कर देंगे। दिल्ली में वो दोनों नेताओं से मिलकर उन्हें शपथ ग्रहण समारोह में आने का न्यौता देंगे। मिल रही जानकारी के मुताबिक बुधवार को होने वाले इस कार्यक्रम में ममता बनर्जी, मायावती, अखिलेश यादव, चंद्रबाबू नायडू समेत कई क्षेत्रीय नेताओं को भी निमंत्रण दिया गया है। दरअसल कुमार स्वामी के शपथ ग्रहण समारोह को विपक्षी एकता का एक बड़ा मेगा शो बनाने की तैयारी चल रही है। कर्नाटक में विपक्ष की मिली सफलता के बाद से कई नेता उत्साहित भी नजर आ रहे हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन की संभावनाओं पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव भी इंकार नहीं कर रहे हैं। गौरतलब है कि कर्नाटक में 104 सीटें पाकर सबसे बड़ी पार्टी बनने वाली बीजेपी बहुमत के लिए आठ विधायकों का समर्थन नहीं जुटा पाई और सदन में बहुमत साबित करने से पहले ही बीएस येदियुरप्पा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो कुमार स्वामी आज दिल्ली पहुंचेंगे, जहां पर वो सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात करने वाले हैं, क्योंकि पहले शपथ ग्रहण समारोह सोमवार को होने वाला था। 12 से 1 बजे के बीच का समय ये तय किया गया था जब कुमार स्वामी की तरफ से शपथ ग्रहण की जाएगी, लेकिन अब इस समारोह को एक्सटेंड कर दिया गया है। बुधवार को शपथ ग्रहण समारोह होगा, जिसके लिए न्योता देने भी कुमार स्वामी आज दिल्ली जा रहे हैं। और आपको बता दें कि दिल्ली पहुंचकर वो सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात करेंगे। शपथ ग्रहण का न्योता उनकी तरफ से दिया जाएगा। साथ ही साथ सरकार बनाने को लेकर, सरकार गठन को लेकर भी इस दौरान चर्चा होगी।